URFI JAVED, लड़की जो विचित्र परिधानों के लिए चर्चा में रहती है, और CHETAN BHAGAT जो विचित्र बयानों पर चर्चा में आते हैं, दोनों गुथ लिए हैं। जी नहीं, किसी ने किसी की गुद्दी को नहीं नापा है, दूर बैठकर ही फन निकाले गए हैं। चेतन का एक प्रकार से सांकेतिक रूप से कहना है कि भाई ये जो URFI JAVED है ना, ये देश के लड़कों को बिगाड़ रही है। क्या ये सत्य है? पता नहीं और ना ही मुझे परवाह है, परंतु URFI JAVED क्यों आवश्यक है इस देश और इस दुनिया के लिए, ये वीडियो उस बारे में है। चलिए आज इसी बारे में बात करते हैं। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Aaj ki Taza Khabar. Urfi क्यों आवश्यक है भारत के लिए, ये CHETAN BHAGAT को हम आगे बताएंगे, पर पहले उस पंगे तक पहुंचने वाला सीन देख लेते हैं। आज तक पर CHETAN BHAGAT ने ये बोल दिया।
URFI JAVED की फोटो है, देखो सबको पता है, सबको पता है। क्यों पता है आपको? कोर्स में आने वाला है, तरक्की होने वाली है। जॉब इंटरव्यू में जाके बोलोगे कि सर मेरे को URFI JAVED की सारी ड्रेसेस पता है। नहीं तो ये क्या हो रहा है, ध्यान खींच रही है चीजें। अब उस बेचारी की गलती नहीं है, वो अपना कर रही है, वो अपना, अ, करियर बना रही है। ऐसे 50 और हैं, ठीक है।
बेसिकली चेतन जी ये कह रहे थे कि भाई लोग इंस्टा या सोशल मीडिया खोलकर URFI JAVED के कपड़े देखते रहते हैं, क्योंकि ये लड़की कपड़ों की एक प्रकार से ना रॉकेट इंजीनियर है। स्क्रीन पर दिख रहा होगा आपको कि भाई मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मेरे विचार से तो भाई ये जो हैं वो कपड़े हैं नहीं, परंतु अपने विचारों को मैं इतनी वैल्यू देता नहीं हूँ। तथ्यों पर मैं बात करता हूँ, उन्हीं को वैल्यू देता हूँ। आपने देखा भी होगा, आज भी वही करूँगा। क्या URFI JAVED और उनके जैसी 50 और जिनकी चेतन बात कर रहे थे वो यूथ का समय बर्बाद कर रही हैं। आपकी स्क्रीन पर डीएनए की कवरेज आपको दिख रही होगी URFI JAVED के बारे में। पिछले 27 दिनों में 70 आर्टिकल लिखे गए हैं इस बंदी के ऊपर डीएनए ने। ये कवरेज प्रधानमंत्री मोदी से भी अधिक है। कवरेज का कारण केवल एक है कि लोग पढ़ रहे हैं, और कवरेज के भीतर की स्टोरी यही है कि आज URFI JAVED का ये दिखा, आज वो दिखा। तो जी समय की तो पूरी बर्बादी है ही, इसमें तो कोई शक है नहीं। पर इस लड़की ने इसमें करियर बना लिया है और इसमें उर्फी की कोई गलती भी नहीं है। उसने एक सैचुरेटेड मसाला इंडस्ट्री में एक नया मसाला बना लिया है। नहीं तो ऐसे फ़ोन लगाकर कौन घूमता है भाई, आप देखो जरा, सोचो इनके ऊपर कॉल आ जाए तो। तो अभी तक की बात ये हुई है कि भाई उर्फी और उर्फी के जैसी और कुछ जो लोग हैं उनके कारण लोगों का समय व्यर्थ हो रहा है, पर इसमें उर्फी का कोई दोष नहीं है, लोगों का स्वयं का दोष है। परंतु ये लोग यदि उर्फी का फोटो नहीं देखेंगे तो ये लोग क्या कर रहे होते हैं। भारत की टॉप 10 विजिटेड वेबसाइट्स की लिस्ट देखें तो 8वें और 10वें नंबर पर आपको देश का युवा आयुर्वेदिक दृष्टिकोण से दुर्बल होता हुआ प्रतीत हो जाएगा। कोई देख रहा है तो भाई उनकी इच्छा है, कोई जजमेंट नहीं है मेरी तरफ से, परंतु युवा कहाँ बिजी है, केवल बात वही है। और मेरे हिसाब से इन वेबसाइट्स पर जो कंटेंट है उससे बेटर उर्फी के फोटो हैं, और यही उत्तर उर्फी ने दिया।
Understand one thing.
What was the need to mention my name at a literature festival? I'm not an author. I, मेरा कोई लेना देना नहीं है। ऑल्सो you said कि मेरी वजह से यूथ खराब हो रहा है, छुप छुप के लोग मेरे पोस्ट देखते हैं। अरे आप तो चलो, आप तो बड़े हो, यूथ छोड़ो, आप तो मेरे अंकल की उम्र के हो, सबके मतलब यूथ के अंकल की उम्र के हो, बाप की उम्र के हो। आप शादीशुदा होने के बावजूद अपने से आधी उम्र की लड़कियों को क्यों मैसेज कर रहे थे? तब कुछ खराब नहीं हो रहा था आपका, ना आपकी शादी खराब हो रही थी, ना आपके बच्चे खराब हो रहे थे, तब हैं ये सब हरकतें करके।
दीदी जी जो है ना वो AKTK वालों की तरह काम करती हैं, केवल बोला नहीं प्रमाण भी लगा दिया चिंटू CHETAN BHAGAT की रसीली चैट्स का। तो यहाँ तक ये बात चली गई। CHETAN BHAGAT टेक्निकली जो बोल रहे हैं ना वो गलत नहीं बोल रहे हैं, परंतु वो गलत हैं। क्यों? क्योंकि वो स्वयं भी कुछ हद तक लेखन की दुनिया के URFI JAVED प्रतीत होते हैं। उनकी पुस्तक का एक पेज आप पढ़ें, आपको वही फील होगा और वहीं पे फील होगा जो उर्फी का फोटो देखकर फील होता है। मैं, अ, यहाँ बोल नहीं सकता, ये सब कुछ मुझे लज्जा आती है। तो जी ये सीन है, लोगों को मसाला चाहिए। साइलेंस ऑफ स्वास्तिक बनाने में भाई कितनी काली रातें हमने निकाली हम जानते हैं। 9.7 की I am D B rating है उसकी, पर व्यूज़ जो हैं वो 10 लाख हैं, वो भी फ्री में अवेलेबल है तब। वहीं URFI JAVED के गाने पर एक महीने में 1.5 करोड़ व्यूज़ हैं, वो साला गाना भी ओरिजिनल नहीं है। लोगों की प्रायोरिटी जो है ना वो सॉर्टेड है। उर्फी का क्या कसूर है भाई, वो बस वो कर रही है जो कभी पूनम पांडे ने कहा था कि वो करेगी।
Uh, you should serve people what they want instead of serving them something <laughs> else.
So what are you serving people?
Demand एवं सप्लाई का गेम है पूरा। समझना लोगों को है कुछ मिनटों के सुख के लिए पूरा दिन खराब करना है या नहीं, पर समय खराब से आगे का प्रश्न, क्या इन सब से महिलाओं पर यौन हिंसा बढ़ती है और उर्फी जैसी बंदी क्यों आवश्यक है? अगले अध्याय में देखते हैं। तो जी उर्फी क्यों जरूरी से पहले एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्या उर्फी जैसे लाइमलाइट ग्रैबर्स महिलाओं पर यौन हिंसा बढ़ाते हैं? तो जी इस चीज़ के बहुतेरे प्रमाण हैं कि फिल्मों में दिखाए जाने वाले यौन हिंसा के दृश्य रियल लाइफ के इंसिडेंट्स को प्रेरित करते हैं। इस पर पूरा एक वीडियो लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, इस बार भूल नहीं रहा हूँ तो ट्रोल मत करना। पर उर्फी जैसे कपड़े पहनने से कोई ऐसी घटना बढ़ रही हो, इसका मैं तो कोई डेटा ढूंढ नहीं पाया हूँ, तो अधिक नहीं बोल पाऊंगा। ये वीडियो बनाने से पहले रिसर्च के समय मैंने उर्फी का वीडियो देखा, एक गाना वाहियात, सिंगर वाहियात, उर्फी का डांस महावाहियात, बंदी के एक्सप्रेशंस ऐसे जैसे गोरा चमगादड़, जैसे तन बदन में आग लगाने वाले गाने में, अ, खून पीने वाले हाव भाव। बंदी में टैलेंट नहीं है इम्प्रेस करने का किसी को भी। हाँ, सरप्राइज एलिमेंट है, और वो ऐसा है कि देश के लौंडों की आंखें फटी पड़ी हैं और जीभ लटकी पड़ी है। और इसमें उर्फी की गलती नहीं है, लौंडों की गलती है। पर इस सब के बाद भी उर्फी जरूरी है। क्यों?
तो ये सुनिए,
मैंने इस्लाम का ठेका ले रखा है? मैंने तो कभी बोला ही नहीं कि मैं इस्लाम का ठेका लेके बैठी हूँ, मुझे वो क्लर्क बनना है, Muslim clerk. I have openly said that I do not believe in religions.
इस बंदी पर जो फंडामेंटलिस्ट है ना वो कमेंट मारते हैं रिलीजन को लेकर, और ये बंदी उल्टे कमेंट्स मुंह पर देकर मारती है। आसान नहीं है ये सब। क्यों? जायरा वसीम एक प्रॉमिसिंग करियर बीच में ही समाप्त हो गया ऐसे ही कमेंट्स के कारण। ये सेम आक्रमण हिना खान पर हो चुके हैं, ये सेम आक्रमण सारा अली खान पर हो चुके हैं। ऐसा ही कुछ हुआ था नुसरत जहां के साथ भी। और ऐसी कितनी ही और महिलाएं हैं जो इस फील्ड में हैं, जिन्होंने, जिनको ग्रिल किया गया है गालियों से, धमकियों से, किसी ने उत्तर नहीं दिया। URFI JAVED ने उत्तर दिया, वो भी बिंदास होकर।
Not. I'm not an oppressed Muslim. I'm not asking for your help, and so also I'm not asking for your advices. Stop advising me what to do with my body, how to dress myself, and blah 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 blah.
और ये बंदी ऐसा जो है ना वो रीजनिंग के साथ करती है।
पर रिलीजन में ना मैं, मैं पूछने लगी, अच्छा जहन्नुम मरने के बाद ऐसे ऐसे कैसे जाओगे? अच्छा फिर you know बताते हैं ना, मतलब मेरे नाना नानी सब कि कोई आता है आपसे पहला कलमा पढ़वाएगा, अगर आप नहीं पढ़ोगे, ये नहीं दुआ बोलोगे तो आपको जहन्नुम भेज देंगे। तो मैंने कहा लेकिन आपने तो कहा था कि अल्लाह बहुत माफ़ करने वाला इंसान है, तो वो कैसे किसी इंसान को ज़िंदगी भर के लिए जहन्नुम भेज सकता है? ऐसे कैसे हो सकता है? ऐसा कैसे हो सकता है? उनके पास कोई answer. So when with religion there is very limited reasoning. I didn't get the point why. Why don't we have answers in any religion? There is no reasoning. बस है तो है, हर रिलीजन का यही है। अब ये है तो है, और आप पूछो क्यों, नहीं पता। अब जैसे इस्लाम में म्यूजिक नहीं ज़्यादा सुनना चाहिए, क्यों? I want to know why. There is no reason for it, बस हराम है।
अब ये जो कार्य है ना वो सरल नहीं है। दूसरी ओर जो है उसके पास प्रश्न पूछने वाला दिमाग है, कदाचित आंसर ढूंढने की इच्छा नहीं है, पर उसकी आवश्यकता भी नहीं है। रूढ़िवादियों से प्रश्न ही रूढ़िवाद पर बड़ा आघात हो जाता है क्योंकि, और उत्तर वो कभी दे नहीं पाते। तो जिस इंडस्ट्री में ऑलरेडी बोलने वालों की संख्या कम है, एक्सट्रीमिस्ट के विरुद्ध URFI JAVED एक अच्छा एक्सेप्शन है। क्यों? रिपोर्ट्स देखिए, मुस्लिम महिलाओं का एजुकेशन रेट दलितों से भी नीचे। प्यू की रिसर्च के अनुसार क्या महिला को डाइवोर्स का अधिकार होना चाहिए? जब ये प्रश्न पूछा गया मुस्लिम कंट्रीज़ में, तो जितने देशों का उदाहरण आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, सब में से 80% से ऊपर आदमी कह रहे हैं कि भाई नहीं होना चाहिए। ये सब नॉर्मलाइज हुआ पड़ा है, कोई तो बोलेगा ही ना इन सब के विरुद्ध। एक मुस्लिम घर में पैदा हुई लड़की ये सब बोल रही है, समाज के लिए नहीं, केवल अपने लिए बोल रही है। ये भी करेज ही है और ऐसी करेज लाखों लड़कियों से चाहिए, इसीलिए URFI JAVED आवश्यक है। बाकी टैलेंट देखना है तो हम राजकुमार राव को ढूंढ लेंगे। आप क्या सोचते हैं इस पूरे विषय के बारे में, हमें आप बता सकते हैं। सपोर्ट करिए हमारे कार्य को Patreon और यूपीआई के माध्यम से। आप देख रहे थे Aaj ki Taza Khabar। जय हिंद, जय भारत।